So hello to all my viewers, I am Akash Roy and welcoming once again in Akash Time Education. बच्चों आप सब लोग 2024 का काउंसलिंग का फॉर्म फिलअप कैसे कर सकते हो, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको समझाने का ट्राई करूंगा। डिटेल वीडियो है, मैंने स्टेप बाय स्टेप सारे प्रोसेस का यहाँ पे एक्सप्लेन किया है। हाँ, 2023 का बेसिकली ये प्रोसेस है, बट हाँ 2023 का प्रोसेस सेम प्रोसेस ही 2024 भी आपको ऑलमोस्ट देखने को मिल जाएगा। तो आराम से इस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप सारे बच्चे देख लीजिए ना। आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि कोई भी बच्चा गलती ना करे, तो आप सब लोग प्लीज जितना भी दूर हो सके इसको सारे दोस्तों को प्लीज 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 शेयर कर दीजिएगा, ठीक है बच्चों। चलिए देख लेते हैं पूरा process step by step and along with आपको मैं एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि एज काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहा है, तो आप लोगों को अगर क्विक अपना चॉइस फिलिंग का लिस्ट चाहिए जो आप लोगों ने अभी तक रेडी नहीं कर पाए, तो आप लोग मुझे व्हाट्सएप करें। डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर है ₹199 पे इंडिया का चीपेस्ट एंड बेस्ट मेंटरशिप को ज्वाइन कर ले। 400 बच्चे ज्वाइन कर चुके हैं और अभी आप सब लोगों को आराम से इसके अंदर मैं quick list with in today आज ही के अंदर मैं प्रोवाइड कर दूंगा। तो जो लोग अभी तक ज्वाइन नहीं किए वो लोग ज्वाइन कर लीजिएगा काउंसलिंग मेंटरशिप को, because इसके अंदर आपका सही चॉइस फिलिंग लिस्ट मिल जाएगा।
आने के बाद आपको online registration and choice filling जो ऑप्शन है इस पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पे जब क्लिक करोगे हम लोग रीडायरेक्ट हो जाएंगे नए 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 वाले पेज पे, ठीक है। आपको दिखाता हूँ। इस पेज पे आने के बाद आप लोगों को सरासर यहाँ पे आप लोगों को कौन सी टाइप का रजिस्ट्रेशन आप करना चाहते हो ये फिल करना है। यहाँ पे क्लिक करो, क्लिक करने के बाद टाइप ऑफ रजिस्ट्रेशन आप लोग आप लोगों को पहले डाल देना पड़ेगा, ओके। तो यहाँ पे आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि टाइप ऑफ रजिस्ट्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। JEE Main seat having only JEE Main rank, आपके पास क्या ओनली जेईई मेन का रैंक है, both WebJEE and JEE Main seat. और तीसरा WBJEE seats having only WebJEE rank. मेरे ज्यादातर स्टूडेंट जो है ये थर्ड ऑप्शन वाले ही हैं, WBJEE seat with having WBJEE only WBJEE rank. जिनके पास बोथ रैंक है, जिनके पास ओनली जेईई मेन रैंक है, उनका प्रोसेस अलग है, थोड़ा अलग है, ठीक है। बाकी सब सेम ही रहेगा, बट उनका रैंक अलग से पुट करना पड़ेगा। बट मैं ओनली ये थर्ड ऑप्शन के साथ जाता हूँ, ठीक है। और यही बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आके आपको उसके बाद आपका roll number followed by password डालना पड़ेगा, कैप्चा कोड यहाँ पे फिल कीजिए और साइन इन पे आप लोग जा सकते हो, ठीक है। साइन इन ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करके आगे बढ़ो। अच्छा, आप लोगों को मैंने एक चीज थोड़ा ठीक नहीं बोला यहाँ पे, आप लोग एक बार सुन लो अच्छे से। यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके ऊपर आना है। ये तो जो लोग पहले से रजिस्टर किए हो उनके लिए, जो लोग पहली बार काउंसलिंग के रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, मतलब आप सब लोग जो लोग पहले कुछ नहीं किए हो इसके साथ, तो यहाँ पे आपको न्यू काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन पे यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। जब यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा एक पे, पेज ओपन हो जाएगा, आपको I agree पे क्लिक करना और आप यहाँ पे आ जाओगे, ठीक है। यहाँ पे आपको आके आपको आपका पर्सनल डिटेल सब कुछ सबमिट करना है, जब WBJEE seat having only WebJEE rank, ऐसे मैंने सेट कर किया, ठीक है। जिनके पास जेईई मेन का रैंक है वो जेईई मेन सिलेक्ट करना। आगे बढ़ते विथ रोल नंबर, WBJEE का रोल नंबर, आप WBJEE रोल नंबर पुट करो, कैंडिडेट नेम, कैंडिडेट नेम यहाँ पे आप, आप, आप आपका पुट कर दो और अलोंग विथ आप लोग यहाँ पे आपका मादर का नेम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका एज वेल एज ये सब देख सकते हो, कैप्चा कोड करके सबमिट पे क्लिक करो, ठीक है। आपका रजिस्ट्रेशन, प्राइमरी रजिस्ट्रेशन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। आपको मैं कल के उसके बाद दिखाता हूँ।
तो रजिस्ट्रेशन बहुत केयरफुली कर रहे हैं, अगर कोई गलती कर बैठे तो चेंज नहीं होगा, तो इसको दिमाग पे रख के रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करो, ठीक है। तो कोई चेंज और गलती करोगे तो चेंज नहीं होगा। नाम, मादर का नेम, कोई गलती मत करो। एक बार करने के बाद देख लो, डेट ऑफ बर्थ चेक कर लो, जब अगर हो गया सब कुछ चेक करना, देखना कंप्लीट हो गया, इसके बाद सबमिट ऑप्शन पे क्लिक कर दो। तो जब आप लोग ये डाल दोगे, देखो आपके सामने ऐसा आपका रोल नंबर अलोंग विथ आपका नाम सब कुछ आराम से आ जाएगा, ठीक है। तो कोई गलती मत करना, ठीक से सब कुछ डालना, ठीक है। आप लोगों को डालना पड़ेगा आपका email ID and mobile number, और यहाँ पे आपका जो है आपका जो क्या बोलते हैं, यहाँ पे आपको आपका पासवर्ड डालना पड़ेगा, ठीक है। और पासवर्ड जब डालोगे और कैप्चा कोड डालोगे, सबमिट एंड नेक्स्ट पे क्लिक करके आपको आगे बढ़ना पड़ेगा, तभी आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है वो कंप्लीट होगा। तो आप लोगों के नंबर पे and as well as email ID पे ओटीपी आएगा। ओटीपी जब आप जनरेट हो जाएगा वहां पे आप लोग नहीं मिले तो रिसेंट ओटीपी करना, और लास्ट में वेरीफाई एंड सबमिट जो ऑप्शन है यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो, ये वेरीफाई एंड सबमिट ऑप्शन पे आप लोग क्लिक कर दो। जब आप लोग क्लिक कर दोगे तो आप लोगों का जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो आप लोग कैसे समझोगे आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया? देखो जब रजिस्ट्रेशन पे सबमिट पे क्लिक करोगे, देखो registration form completed, green colour का टिक आ जाएगा। ऐसे करके application form incomplete, qualification details, contact details, final submit, ये सब करेक्ट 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 करके आपके पास आएगा, ठीक है। आपको पूरा करना पड़ेगा, यहाँ पे एक के बाद एक क्लिक करो और करते हुए करते जाओ। आप ये जब हो गया उसके बाद फिल द एप्लीकेशन फॉर्म इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और एप्लीकेशन फॉर्म को आप, आप लोगों को फिलअप करना है, ठीक है। वही मैं आपको आप दिखाऊंगा, एक बार आप लोग वेट करो। तो अब आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो गया है। एप्लीकेशन फॉर्म ऐसा दिखता है। तो एप्लीकेशन फॉर्म को आपको फिल करना है, जनरल डिसेबिलिटी या ट्यूशन फी वेवर TFW है या नहीं, अगर सर्टिफिकेट आपके पास है तो येस डालो, अगर नहीं आउटसाइड स्टेट हो तो ऑब्वियसली नो होगा। उसके बाद आता है वेदर द क्वालिफाई द नाटा 2023 और जेईई मेन 2023। आप लोग क्या जेईई मेन 2023 को क्वालिफाई किए थे, मतलब कट ऑफ क्या क्वालिफाई आप लोगों का हुआ था? अगर हुआ है तो येस करो, नहीं तो नो करो। अगर हो गया उसके बाद आगे बढ़ते हुए तो आपको यहाँ पे आपका bank account details, account number, IFSC code, bank name and branch name आपको डालना पड़ेगा, ठीक है। ये डालो और उसके बाद अपलोड द क्या बोले कैंसिल चेक लीप या पासबुक, पासबुक का जो फ्रंट पेज है वो आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। ये क्यों मांगते हैं, बिकॉज अगर आप विथड्रॉ करोगे तो रिफंड आपको इस अकाउंट पे ही मिलेगा। तो यहाँ पे चूज करके वही आपको डाल के आप लोग डाल दोगे अपना एप्लीकेशन फॉर्म जैसे मैंने दिखाया ठीक वैसे ही फॉर्म फिलअप करना। होने के बाद आप आपको आ जाओगे नेक्स्ट स्टेप, मतलब ये लेफ्ट साइड को आप लोग चेक करते रहना। फिल द क्वालिफिकेशन डिटेल्स, अब आपको आपका क्वालिफिकेशन डिटेल्स मतलब टेंथ उसके बाद ट्वेल्थ का मार्क्स वगैरह ठीक से डालना पड़ेगा। यहाँ पे कोई गलतियां मत करो, सब लोग ठीक से। तो अब हम लोग देखो कि एकदम तीन स्टेप क्लियर करके आ चुके हैं। जो जो स्टेप क्लियर होगा यहाँ पे आप लोग लेफ्ट साइड पे देख पाओगे कि कंप्लीट राइट राइट क्लिक आ जाएगा, ठीक है। तो तीनों स्टेप आपने कंप्लीट कर लिए, रजिस्ट्रेशन, एप्लीकेशन, क्वालिफिकेशन डिटेल्स। अब फोर्थ आता है कॉन्टैक्ट डिटेल्स। तो आपको आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स मतलब जो ये देख सकते हो विलेज नेम, लोकेलिटी, कौन सा टाउन से हो, पोस्ट ऑफिस क्या है, कंट्री क्या है, स्टेट क्या है, डिस्ट्रिक्ट क्या है, ये सब डालना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सब डालो और डाल के प्रोसीड करो, ठीक है। तो इसके बाद जब आप करोगे एकदम लास्ट स्टेप पे आ चुके हो प्रीव्यू एंड फाइनल सबमिट। इस पे ठीक से एक बार पूरा चीज को चेक कर लो, प्रीव्यू कर लो हो गया। यहाँ पे डिक्लेरेशन पे येस पे क्लिक कर दो, येस किया एकदम सब कुछ ठीक है, and save and final submit इस पे क्लिक करो। अगर कोई गलती आप देखे हो, ढूंढ पाए हो तो प्रीवियस पे क्लिक करके आगे जाके गलती सुधार सकते हो, नहीं तो final save and final submit पे आप लोग क्लिक कर दो, इससे ही तुम्हारा काम हो जाएगा। जब सेव एंड फाइनल सबमिट दोगे तो बोला गया this candidates will be used in seat allotment, so kindly verify and carefully before submission, do you want to wish final submit. तो पूछेगा कि ये चीज आप लोगों के करियर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो क्या आप फाइनल सबमिट करना चाहते हो, तो आप येस पे क्लिक कर देना अगर कॉन्फिडेंट हो तो, नहीं तो अब फिर से एक बार फिर से चेक कर लेना। तो हो गया आप लोगों का आराम से एकदम बहुत सुंदर से हो गया आप लोगों का जो है क्या बोलते हैं एप्लीकेशन प्रोसेस फिलअप करना कंप्लीट। स्टेप बाय स्टेप मैंने किया, देखना ऐसे ही आप आ जाएगा। अब आपके सामने आएगा choice filling and pay registration fees. तो आपको चॉइस फिलिंग करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन फी पे करना पड़ेगा, ये सब आप सब लोगों को अभी करना पड़ेगा, बट ये पेज आपके सामने अब आएगा, ठीक है। अब कैसे कैसे चॉइस फिलिंग करना है, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस दे, देना है, मतलब चॉइस फिलिंग के लिए मैं एक दूसरा वीडियो लाऊंगा, ये वीडियो थोड़ा बड़ा हो रहा है तो मैं शाम को फिर से एक वीडियो डालता हूँ, ठीक है, कुछ देर बाद। तो ये वीडियो देखो, ये वीडियो पूरा स्टेप बाय स्टेप मैंने दिखाया। आई फील कि इस video will help you a lot. पूरा प्रोसेस आपका कंप्लीट हो गया। तो चलिए फिर से हम लोगों को मिलते हैं कुछ देर बाद। ये वीडियो जरूर आप सब लोगों को हेल्प करेगा। आपका प्रोसेस जो है ऑलमोस्ट जो है खत्म हम लोग कर दिए। अब चॉइस फिलिंग कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप वो भी मैं akash time education पे आप सब लोगों के लिए लाऊंगा, ठीक है। तो प्रोसेस यही तक के लिए रहा। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। और जो आप सब लोगों से रिक्वेस्ट था, वीडियो को सारे जगह तक शेयर करना चाहिए, बिकॉज ऐसा हेल्पफुल वीडियो इतनी जल्दी नहीं मिलेगा आप सब लोगों को। Thanks for watching guys and thank you to all for today.